क्या खूब जमेगा रंग जब ऋतुराज गायकवाड़ और डेविड वार्नर होंगे एक संग। नमस्कार, स्वागत करते हैं आपका Sportsyaari में। मैं हूं आपके साथ आयुष और साल 2025 मेगा ऑक्शन में सीएसके में एक स्टार ओपनर जो कि है डेविड वार्नर, उनकी एंट्री हो सकती है। अब आप पूछेंगे कि ऐसे कैसे, किस बुनियाद पे आप ये कह रहे हैं, तो वो सारे इंडिकेशंस मिल रहे हैं इस साल की आप देख सकते हैं डेविड वार्नर सीएसके में आ जाए। पूरी बात बताऊंगा आपको, तमाम बातों तमाम चीजों पे चर्चा करेंगे, तो बने रहिएगा हमारे साथ अंत तक और एक एक करके आपको सारे पहलू बताता हूं। सबसे पहली बात तो यह है कि डेविड वार्नर एक ऐसे ओपनर रहे हैं जो कंसिस्टेंसी का पर्यायवाची रहे, यानी सिनोनिम रहे हैं IPL में। लगातार अच्छा प्रदर्शन करते हुए ये उन चुनिंदा बैटर्स में से हैं जिन्होंने कई सारे रन बनाए हैं। और डिपेंडेबिलिटी की बात करें, अगर आप बात करें कंसिस्टेंसी की, तो उसमें जो टोटल आपके ओपनर्स की पूल है उसमें डेविड वार्नर टॉप 10 नामों में से जरूर से जरूर शामिल होंगे अगर हम IPL के स्टैट्स निकालते हैं तो। इसी के साथ आप ये भी देख लीजिए कि सीएसके का ये हमेशा से इतिहास रहा है कि वो अपने ओपनर्स में या फिर टीम में ऐसे प्लेयर को चुनती हैं जो कि एक्सपीरियंस अच्छा खासा साथ में कैरी करते हो और इसी के साथ ना केवल एक्सपीरियंस बल्कि एक हमेशा कंसिस्टेंसी का वादा करते हो। आप देख ले अगर पन्नों को पलट कर तो आपको वहां पे अंबाती रायडू के साथ में शेन वॉटसन का नाम मिलेगा, आपको वहां पे एक्सपीरियंस के नाम पे इमरान ताहिर, हरभजन सिंह साल 2018 तो आपको याद ही होगा। तो उसी कड़ी में एक और फिट हो सकते हैं डेविड वार्नर। वजह क्या है, सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं क्या वो चुनिंदा वजह है जिसके वजह से आपको डेविड वार्नर देखने को मिल सकते हैं सीएसके में। सबसे बड़ी सबसे बड़ी बात, एज 35 प्लस है। हमने देखा है कि जो एक्सपीरियंस ज्यादा कैरी करता है सीएसके हमेशा उन्हें चुनती है, ठीक है। साथ ही में आउट ऑफ फॉर्म भी चल रहा है। अगर आप बात करें साल 2024 IPL की तो 200 रन की सीजन, 200 रन का सीजन था लगभग, और डेविड वार्नर से ऐसा अक्सर देखने को नहीं मिलता है। मात्र 200 रन का सीजन डेविड वार्नर के हिसाब से बहुत ही खराब रहा है, क्योंकि अगर आप बात करें साल 2023 की भी, वहां पर भी लगभग 550 रन का सीजन था। बात करें साल 2022 की भी तो 430-32 रनों का सीजन वहां भी था। और आपको याद होगा कि वो साल जब VIRAT KOHLI, इन्होंने जब जीता भी था IPL 2016 में, VIRAT KOHLI के 973 रन थे और वहीं डेविड वार्नर उस साल ऑलमोस्ट 850 रन मार गए थे। तो लगातार कंसिस्टेंटली रन डिलीवर करते हैं डेविड वार्नर, और अगर आप देखें तो अभी आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं और हमने देखा है कि आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर जब सीएसके में आता है तो वो किस तरीके से परफॉर्म करता है। इसी के साथ अगर बात करें डेविड वार्नर के और क्या वजह है तो रिटायर्ड फ्रॉम इंटरनेशनल CRICKET. आपको याद होगा कई सारे ऐसे प्लेयर जो इंटरनेशनल CRICKET से रिटायरमेंट लेते हैं और फिर चेन्नई उन्हें लेके आती है, और वो जो मिडास टच हम बोलते हैं माही का, जिस तरीके से माही उन्हें ग्रूम करते हैं, जिस तरीके से माही उन्हें अपने छत्र छाया में रख के बड़ा करते हैं, बड़ा मतलब इन द सेंस जो उनका नाम है, उस एक्सपेक्टेशंस जो उनसे लगाया जाता है उस पर वो जब लिव अप करवाते हैं तो हर किसी को समझ आ जाता है कि हाँ सीएसके में कुछ तो बात है जिसकी वजह से प्लेयर्स आते ही यहां परफॉर्म करने लगते हैं जो कि नॉन परफॉर्मिंग हो या फिर आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हो। और इसी के साथ आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की फ्रेंचाइजी ने इन्हें रिटेन नहीं किया है, डेविड वार्नर को रिटेन नहीं किया गया है। अब आपने देखा है कि जब अजिंक्य रहाणे को रिटेन नहीं किया गया था, जब शेन वॉटसन को रिटेन नहीं किया गया था, मोइन अली को रिटेन नहीं किया गया था, हरभजन सिंह, इमरान ताहिर, आप कितने नाम ले लें, अंबाती रायडू, सबको माही लेके आते हैं, माही अपने अंदर उन्हें चलाते हैं, ग्रूम करते हैं और साथ ही साथ ये भी बताते हैं कि टीम को आपसे जरूरत क्या है। और फिर आप देखते हैं कि साल 2018 में शेन वॉटसन आपको जिता देते हैं IPL. 2019 पूरे सीजन शेन वॉटसन का फॉर्म नहीं था, फाइनल्स में जाकर रन बना देते हैं। वहीं अगर आप बात करें अंबाती रायडू की, 2018 विनिंग टच उन्हीं का था, आपको अगर याद हो। इसी के साथ अगर आप बात करें अंबाती रायडू 2023 IPL फाइनल में वो जो क्विक फायर नॉक खेला था। इसी के साथ अगर आप बात करें इमरान ताहिर की, जब वो आए थे 2018 में जीत के गए थे। हरभजन सिंह की आप बात करें या फिर आप बात करें किसी भी दूसरे खिलाड़ी की जो अपने साथ एक्सपीरियंस लेके आ रहे थे, आउट ऑफ फॉर्म थे और धोनी ने उन्हें अपने अंदर खिलाया, अपने साथ खिलाया और अपने साथ ना केवल खिलाया बल्कि परफॉर्मेंस भी डिलीवर करवाया। इसी के साथ यह भी देखना पड़ेगा कि क्या कप्तान ऋतुराज गायकवाड़, क्योंकि अब नया कप्तान आ चुका है सीएसके में, एमएस धोनी को रिप्लेस कर चुके हैं Ruturaj Gaikwad as a captain, तो वो क्या एक्सपीरियंस के साथ जाना चाहेंगे या फिर वो किसी यंगस्टर के साथ जाना चाहेंगे जो यहां से लगभग 5 से 10 साल का सफर तय कर सके इनके साथ एज एन ओपनर। क्योंकि कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ जिस तरीके से लगातार कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस डिलीवर करते हैं, जरूरत है तो बस एक दूसरे ओपनिंग पार्टनर की जो कि कंसिस्टेंटली इनकी तरह ही रन्स डिलीवर कर सके। और अगर कंसिस्टेंसी की बात करें तो डेविड वार्नर के स्टैट्स ही अलग है, फिर वो गॉड लेवल पर रहते हैं। तो एक बार आपको स्टैट्स भी बता देते हैं कि डेविड वार्नर ने अभी तक IPL में कैसा परफॉर्म किया है। अगर आप देखें डेविड वार्नर ने IPL में लगभग एक सौ चौरासी गेम्स खेले हैं, 6565 रन्स, लगभग 41 40.52 की एवरेज है। साथ ही साथ इनकी स्ट्राइक रेट भी अगर आप देखें तो बहुत बहुत बुरा आप नहीं बोलेंगे, ना ही आप इसे बहुत ज्यादा अच्छा करार कर सकते हैं, क्योंकि अभी मॉडर्न डे CRICKET में थोड़ा इससे अग्रेसिव इंटेंट चाहिए होता है आपको। पर जिस एरा से ये खेलते हुए आए हैं वहां से लेके अब तक 140 की strike rate is very good, very good. और साथ ही में अगर आप देखें तो बासठ पचास मार चुके हैं और 400 भी हैं। और हमने देखा है अक्सर कि ऐसे प्लेयर्स जो कि आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हो पर कैलिबर इनके पास बहुत ज्यादा हो, कॉन्फिडेंस इनके पास बहुत ज्यादा हो, पर टीम जो इनकी पूर्व फ्रेंचाइजी थी उन्होंने इन पे कॉन्फिडेंस नहीं जताया, इन पे भरोसा नहीं किया, तो जब भी ये सीएसके में आते हैं तो उसके बाद ये परफॉर्मेंस कैसे डिलीवर करते हैं। और शायद <clears throat> क्योंकि अगर आपको बताएं पर्स के बारे में भी, जो अभी पर्स बाकी है आपका सीएसके के पास, उसके अनुसार लगभग अभी 55 करोड़ रुपए बाकी हैं। और क्योंकि डेविड वार्नर ने इंटरनेशनल CRICKET से रिटायर कर लिया है, इसी के साथ अगर आप बात करें पिछला जो इनका सीजन था वो कुछ बहुत ज्यादा खास रहा नहीं है, तो ये बहुत ज्यादा हेफ्टी अमाउंट में नहीं जा सकते। हो सकता है कि ये लगभग 4, 5 से 8 करोड़ के बीच में चेन्नई को मिल जाए। और अगर इस प्राइस में डेविड वार्नर मिलते हैं और अगर धोनी का मिडास टच वापस से इन पे काम कर जाता है, क्योंकि अगर आप इनके रिटेंशंस भी देखें तो ऋतुराज गायकवाड़, मथीशा पथिराना, शिवम दुबे, जडेजा और धोनी, यहां पे आपको कोई भी दूसरा ओपनर नहीं दिख रहा है। तो ओपनिंग के लिए चेन्नई को जाना ही पड़ेगा मेगा ऑक्शन में। और अगर कम दाम में किसी तरीके से एम एस धोनी या फिर ऋतुराज गायकवाड़ जो है सीएसके के फ्रेंचाइजी जो है वो डेविड वार्नर लेके आ जाती है टीम में, तो शायद ये एक स्टील हो सकता है। और उसी तरीके से आपको ये भी ऑस्ट्रेलियन बैटर परफॉर्म करते हुए दिख सकते हैं, जैसा शेन वॉटसन ने किया हुआ है, जैसा और भी हमारे लिए अलग अलग मैथ्यू हेडन की आप बात कर लें या फिर आप बात करें ब्रेंडन मैकलम की, ये जितने फॉरेन प्लेयर्स थे इन्होंने परफॉर्म किया हुआ है। तो इसीलिए इन सारे चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, इन सारे आप जितने भी यहाँ पे कंडीशंस आपने देखे, आपने इनकी साथ ही में स्टैट्स भी देखे और हमने बात भी किया कि क्यों ऐसा हो सकता है कि आपको साल 2025 में डेविड वार्नर IPL में चेन्नई की टीम में दिखें। आपको क्या लगता है कि क्या डेविड वार्नर साल 2025 में IPL में सीएसके की फ्रेंचाइजी से खेलने वाले हैं? और साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि क्या आप चाहते हैं कि वो डेविड वार्नर हो जिनके पीछे जाए ऑक्शन में चेन्नई सुपर किंग्स, या फिर हो कोई वो और दूसरा ओपनर। कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमारे साथ जरूर साझा कीजिएगा। वीडियो पसंद पड़ी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। जय हिंद, जय भारत।